नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Daily one liners और एग्जाम्स 20 जुलाई 2022। आज के इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स कौन कौन सा है चेक करते हैं। सबसे पहला टार्डिग्रेड स्पीशीज। टार्डिग्रेड स्पीशीज मतलब क्या होता है? ये बेसिकली माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स है और ये इनवर्टिब्रेट्स है। इनवर्टिब्रेट्स मतलब जिनका बैकबोन नहीं होता, और इनकी एक स्पेशल एबिलिटी है दोस्तों, ये एक्सट्रीम कंडीशंस सर्वाइव कर सकता है। जैसे कि 30 इयर्स तक विदाउट फूड और वाटर रह सकता है एंड माइनस टू सेवेंटी टू डिग्रीज तक सर्वाइव कर सकता है एंड प्लस 150 डिग्री सेल्सियस तक ये सर्वाइव कर सकता है, ठीक है, और माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस में डिकेड्स तक ये सर्वाइव कर सकता है। तो इस तरह एक्सट्रीम कंडीशंस में टार्डिग्रेड स्पीशीज जो है सर्वाइव कर सकता है। तो अब न्यूज क्या आया है दोस्तों, किर्गिस्तान, अर्जेंटीना एंड इटली से new specimens of Cornekiniscus discover हुआ है, ठीक है। अब ये कॉर्नेकिनिस्कस क्या है? ये एक जेनस ऑफ टार्डिग्रेड स्पीशीज है, ये समझ लीजिएगा। तो आपसे एग्जामिनेशन में पूछ सकता है जो कॉर्नेकिनिस्कस ये क्या है, मतलब किस स्पीशीज से रिलेट, रिलेट करता है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। नाउ ये जो कॉर्नेकिनिस्कस है ये लार्ज बॉडीड टार्डिग्रेड्स है with peculiar horn shaped appendages. Basically इनका जो लेंथ है, लार्ज बॉडीड मतलब ये मत समझ लीजिएगा बहुत बड़ा है, मैक्सिमम साइज इनका 0.5 मिलीमीटर तक होता है, ठीक है। और ये जो कॉर्नेकिनिस्कस है इनका लेंथ है 0.3 मिलीमीटर। वैसे ये जो टार्डिग्रेड्स है इनका मैक्सिमम साइज जो है 0.5 मिलीमीटर तक है और इन्हें वाटर बेयर्स, मॉस पिगलेट्स ये बोलते हैं और इनका एवरेज लाइफ स्पैन जो है 60 ईयर्स तक है। नेकेड ऐसे आप देख सकते हो क्योंकि 0.5 मिलीमीटर मतलब आप देख सकते हो, फिर भी माइक्रोस्कोप से अच्छा दिखाई देगा, ठीक है। नाउ ये कहाँ पे रहता है बेसिकली, किस हैबिटेट में रहता है? देखिए high amounts of dusty soils में, मॉसेस एंड लिचन्स में, एंड जहां पे लॉन्ग पीरियड्स ऑफ ड्रोट रहता है उधर भी ये देखने को मिलता है, ठीक है। अब देखिए they are, they can be found on all continents except for Australasia and Antarctica. तो basically Australasia region and Antarctica region में टार्डिग्रेड स्पीशीज आपको देखने को नहीं मिलेगा और सेंट्रल एशिया में सबसे ज्यादा डाइवर्स स्पीशीज आपको देखना मिलेगा, देखने को मिलेगा टार्डिग्रेड्स का। तो ध्यान दीजिएगा, इसमें दो तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। एक तो कॉर्नस्किस के बारे में ध्यान दीजिएगा और इनके जो सर एक्सट्रीम कंडीशंस है इनके बारे में सर्वे ध्यान दीजिएगा। और ये टार्डिग्रेड्स का पहली डिस्कवरी 1773 में हुआ था, ये भी ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है दोस्तों, ये सारे कॉन्टिनेंट्स में दिखते हैं पर ऑस्ट्रेलेशिया एंड अंटार्कटिका रीजन में नहीं दिखते हैं। अगला एक छोटा सा न्यूज है दोस्तों, Meta releases first human rights report. देखिए फेसबुक ऑनर मेटा अपना पहला annual human rights report release किया है दोस्तों। वैसे अभी तक मेटा जो है जितने भी ह्यूमन राइट्स वायलेशंस दुनिया भर में होता है उसके बारे में कुछ बोलते नहीं थे, तो अब जाके इन्होंने अपना पहला ह्यूमन राइट्स रिपोर्ट रिलीज किया है। वैसे मेटा के बारे में आपको मालूम होगा, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, मैसेंजर ये सब के ओनर है मेटा, जैसे कि गूगल का ओनर है अल्फाबेट, ठीक है। तो इस ह्यूमन राइट्स रिपोर्ट में इंडिया, म्यांमार जैसे कंट्रीज में जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन हो रहा है वो सब के बारे में रिपोर्ट है, ये कह रहा है। अब इस रिपोर्ट के बारे में मैं ज़्यादा बोल नहीं रहा हूँ, अगर उसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है ज़रूर हम आपको एक वीडियो में बता देंगे, ठीक है। नाउ मेटा के बारे में, मेटा एक ग्रीक वर्ड है दोस्तों, इसका मतलब है आफ्टर और बियॉन्ड। ओवरऑल जो फेसबुक कंपनी है इसे अभी मेटा बोलते हैं, पर फेसबुक ऐप का जो नाम है वो उन्होंने चेंज नहीं किया है। अगला है first 100% landlord major port of India. Jawaharlal Nehru port Mumbai India का पहला मेजर पोर्ट बना है जो 100% लैंडलॉर्ड पोर्ट बना है दोस्तों। लैंडलॉर्ड पोर्ट का मतलब क्या होता है, देखिए, they are ports where the port authority owns only the basic infrastructure. Port में जो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइडेड है उसे ऑन करेंगे पोर्ट अथॉरिटी, बाकी जितने कंपोनेंट्स हैं वो सब दूसरे प्राइवेट ऑपरेटर्स को लीज में दे देगा लॉन्ग टर्म के लिए। पर देखिए पूरी जो पोर्ट का रेगुलेटरी फंक्शन है ये पोर्ट अथॉरिटी के पास होगा, जैसे कि strategic port activities, commercial operations, ये सब कुछ पोर्ट अथॉरिटी ऑन करेंगे। वैसे जेएनपी इंडिया का one of the leading container ports है एंड टॉप 100 ग्लोबल पोर्ट्स में जेएनपी का रैंक है 26 और जेएनपी में state of the art facilities available है दोस्तों, जैसे कि सारे इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को मीट करता है, यूजर फ्रेंडली एटमॉस्फेयर है, एक्सीलेंट कनेक्टिविटी है by rail and road to the hinterland. Hinterland मतलब जो एरियाज कोस्टल एरिया से काफी दूर है, अंदर वाला जो एरिया से उधर तक रेल एंड रोड कनेक्टिविटी है जेएनपी से। वैसे इंडिया में 13 मेजर पोर्ट्स है and more than 200 notified minor and intermediate ports है दोस्तों। Union government 100% foreign direct investment allow किया हुआ है ऑटोमेटिक रूट के through port and harbour construction and maintenance project projects के लिए। वैसे ऑटोमेटिक रूट मतलब क्या होता है दोस्तों, देखिए फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट दो रूट में होता है, एक गवर्नमेंट रूट, दूसरा ऑटोमेटिक रूट। अब ये ऑटोमेटिक रूट मतलब फॉरेन कंपनीज को इन्वेस्ट करने के लिए आरबीआई या गवर्नमेंट का अप्रूवल की जरूरत नहीं है, इसे ऑटोमेटिक रूट बोलते हैं, ठीक है। तो harbour construction and maintenance projects के लिए यूनियन गवर्नमेंट 100% एफडीआई अलाउ किया हुआ है, वो भी ऑटोमेटिक रूट में। वैसे इंडिया का मेजर कुछ पोर्ट्स के बारे में डिटेल्स है दोस्तों। लार्जेस्ट पोर्ट कौन सा है? मुंबई पोर्ट है। बिजिएस्ट पोर्ट इन इंडिया भी है, largest natural port and harbour in India भी है। कौन सा? Mumbai port. Second largest port है Chennai port. Oldest shipyard in India कौन सा है दोस्तों? वो है वाइजाग पोर्ट या फिर वाइजाग शिपयार्ड आप बोल सकते हो। ओल्डेस्ट पोर्ट ऑफ इंडिया कौन सा है? वो है Lothal port, Gujarat. Deepest port कौन सा है? Gangavaram port, Andhra Pradesh. Indian state with largest number of major ports वो है Tamil Nadu. Asia's first export processing zone है कांडला पोर्ट, 1965 में एस्टैब्लिश हुआ था।
अगला है La Ganesan takes additional charge as West Bengal governor. देखिए प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी वेस्ट बंगाल गवर्नर जगदीप धनखड़ साहब का रेसिग्नेशन एक्सेप्ट किया है, क्योंकि उन्हें ruling National Democratic Alliance vice presidential candidate बनाया है। तो गवर्नर ऑफ मणिपुर ला गणेशन को एडिशनल चार्ज दिया है दोस्तों to discharge the functions of governor of West Bengal. ठीक है, वैसे the appointments and powers of government can be derived from part 6 of the Indian constitution. ठीक है, गवर्नमेंट का जो अपॉइंटमेंट है और एक एक पोस्ट का जो पावर्स है ये part 6 of the Indian constitution में लिखा हुआ है। वैसे आर्टिकल 153 says that there shall be a governor for each state. ठीक है, तो गवर्नर से रिलेटेड जितने भी आर्टिकल्स है वो इंपॉर्टेंट है। तो आर्टिकल 153 में ये बोलता है दोस्तों हर स्टेट में एक गवर्नर होना चाहिए and one person can be appointed as governor for 2 और मोर स्टेट्स। ठीक है, एक ही पर्सन को एक से ज्यादा या दो से ज्यादा स्टेट्स का गवर्नर अपॉइंट कर सकते हैं, मतलब एडिशनल चार्ज दे सकता है, ये भी कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है। Now governor acts in dual capacity. क्या है dual capacity? Constitutional head of the state है and as the representative also, centre का रिप्रेजेंटेटिव भी है एंड स्टेट का कॉन्स्टिट्यूशनल हेड भी है। Final news, Karakoram anomaly. This is a very important news. क्या है Karakoram anomaly? It is termed as the stability और anomalous growth of glaciers in the central Karakoram. देखिए आजकल ग्लोबल वार्मिंग की वजह से हिमालयन रेंजेस में से ग्लेशियर्स का रिट्रीट हो रहा है, पर काराकोरम रेंज में ग्रोथ ऑफ ग्लेशियर्स हो रहा है दोस्तों। तो ये रिसर्चर्स के लिए एक सवाल पैदा किया है। तो ये जो अनोमली है इसे काराकोरम अनोमली बोलते हैं। ठीक है, नाउ काराकोरम माउंटेन रेंज के बारे में, it is a mountain range in Kashmir spanning the borders of Pakistan, China and India. And इस रेंज का जो नॉर्थ वेस्ट एक्सट्रीमिटी है ये अफगानिस्तान एंड तजाकिस्तान तक भी है। ठीक है, now most of the Karakoram mountain range falls under jurisdiction of Gilgit Baltistan, जिसे पाकिस्तान इलीगली कंट्रोल करके रखा हुआ है, जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में है गिलगित बल्तिस्तान, ये बात आपको पता होगा। दुनिया का second highest peak after Mount Everest, that is Mount K two, Gilgit Baltistan में लोकेटेड है। ये कहां से शुरू होता है दोस्तों, देखिए Wakhan corridor Afghanistan in the west and extends into Ladakh controlled by India and Aksai Chin controlled by China. ठीक है, तो बेसिकली वाखन कॉरिडोर से स्टार्ट होके लद्दाख तक है और अक्साई चिन में भी है, ध्यान दीजिएगा। It is the second highest mountain range in the world. Karakoram जो है दुनिया का सेकंड हाईएस्ट माउंटेन रेंज भी है and it is part of the complex of ranges including Pamir mountains, Hindu Kush, Himalayan mountains. तो ये सारे जो माउंटेन रेंजेस है इसका पार्ट है Karakoram. Now Karakoram has 18 summits over 7500 metre. तो 7500 मीटर हाइट से ऊपर वाला 18 समिट्स है दोस्तों काराकोरम रेंज में, उसमें से 4 जो है 8000 मीटर से ऊपर है। K two second highest peak in the world है आफ्टर माउंट एवरेस्ट, ये मैंने आपको बता दिया। इसका हाइट है 8611 मीटर। और कौन कौन सा पीक है जो 8000 मीटर से ऊपर है? Gasherbrum 1, Broad Peak and Gasherbrum 2।
तो दोस्तों that's the end of it. I hope आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.